हलो नमस्कार अदाव सलाम सस्ट्री एकाल केमचो कसेकाई के रोहाल है केनाच्छी यहां सब कैसनवानी हावर यू कैसे हैं आप लोग मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं रूचक योग के बारे में कि आपके कुंडली में अगर रूचक योग है तो आप समझने की आपकी जिंदगी बदल सकती है लेकिन लोग फोन करते हैं मेरे पास और कहते हैं कि गुरुजी कुंडली में तो आप कहते हैं रूचक योग है तब तो इस प्रकार से तुम राजा बनोगे सभी जोटसी बताते हैं कि राजा बन जाएगा अब देशकार्तुम प्रधावन मंत्री बन जाएगा मुख मंत्री बन जाएगा एंपी एमेले बन जाएगा यह कुछ बड़ा बहुत बड़ा कर देगा लेकिन जिंदगी बीत गई रूचक योग के साथ कुंडली में और आ यह मित्रो जानकारी लेते हैं लेकिन अगर आप जोतिस के बारे में बिसेज जानकारी चाहते हैं तो मेरा वेब साइड है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है मिसराफोर्यू.com का वहाँ पर में जाएं और सभी जानकारी अपने बारे में मुफ्त में प्राप्त करें और आपको काफी जो है सो अच्छा लगेगा तो आईए अब जानकारी प्राप्त करते हैं मित्रो हमने एक कुंडली बनाई है जो की करक लगन की है करक लगन की कुंडली ये इसलिए है क्योंकि ये जो है पहला घर वो लगन है और पहले घर में चार लिखा गया है इसलिए ये कुंडली कर्क लगन की है ये बात साइद आप जानते होंगे कि पहले घर में जो अंक लिखा हो वही लगन होता है अब रूचक योग का कंडीशन क्या है हमने पहला कंडीशन दिया कुंडली में रूचक योग का कि मंगल अगर केंद्र में हो मंगल केंद्र में हो यानी कि एक चार शत उर दस यानी कि एक नमर गहरिये दो तीन चार नमर गहरिये पांचे साथ नमर गहरिये आठ न दस नमर गहरिये यनि कि इस घर को मित्रों केंद्र कहा गया है एक को चार को शात को और दस को आप इस पर में जो नंबर लिखा हुआ है उसको देख करके ये ना समझें कि ये इतना नंबर घर है नहीं ये नंबर लगन कुंडली का है घर तो इस प्रकार से गिंती होता है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, सेगारा, बारा, तो एक, चार, साथ, और दस, ये किंद्र कहलाता है, तो अगर आपके कुंडली में पहला कंडिशन की मंगल किंद्र में है, तब नमबर एक कंडिशन, दूसरा कंडिशन की खुद की रासी में होना चाहिए, मंगल का खुद का रासी है, मेश, अथवा, ब्रिश्चिक, एक तो पहला कंडिशन हुआ की केंद्र में होना चाहिए, एक, चार, साथ, दस में, दूसरा कंडिशन हुआ की खुद की रासी में होना चाहिए, या तो मेश रासी में उच्च का होता है मित्रों तो मकर रासी में यानि कि ये जो 10 लिखा हुआ है ये मकर रासी हुआ तो यहाँ पर में अगर मंगल है 10 नमबर जहाँ पर में अंक लिखा हुआ है उस घर में 1, 4, 7, 10 में से किसी में भी तो वो मंगल उच्च का हो गया तीसरा कंडिशन इसमें ये है कि 12 डिग्री से 18 डिग्री पर में मंगल होना चाहिए हमने तीसरा कंडिशन ये दिया है आपके सामने कि 12 डिग्री से 18 डिग्री पर में होना चाहिए तब जाकर कि वो अपना 100% फल देगा और मंगल अस्त नहीं होना चाहिए अगर मंगल अस्त हो गया तो वो फल नहीं देगा फिर पंचमा कंडिशन हमने मित्रो दिया कि मंगल अगर मूल तिरकोन रासी में हो तो और अच्छा है जरूरी नहीं है कि मूल तिरकोन रासी में होना ही चाहिए लेकिन अगर मूल तिरकोन रासी में है तो और अच्छा है और मंगल का मूल तिरकोन रासी होता है मेश आप कहोगे ब्रिष्चिक क्यों नहीं तो मंगल का मूल त्रिकोन रासी है मेश और ब्रिष्चिक भी मंगल स्वामी है ब्रिष्चिक का लेकिन उसका वो सामाननी रासी है अब कहा गया है छठा कंडिशन कि पंच महा पुरुष योग कारक गरह के साथ यदि सूरी या चंद्र हो जाए तो वो योग पूर्ण फल नहीं देता उस व्यक्ति को राजा नहीं बनाता है तब वो व्यक्ति केवल धनवान बनकर रह जाता है यह इसका कंडिशन है तो इसमें आपने छे कंडिशन दिये आपको इसमें से अगर एक भी कंडिशन अगर आपके कुंडली में लागू नहीं होता है तो आपको रूचक नामक पंच महा पुरुष का योग जो है पुर्ण फल नहीं मिलेगा मित्रों अब मैं आपको ये तो मैंने अपने तरब से जो बात ने थी वो कह दिया आपको अब मैं आपको प्रमान दे रहा हूँ आपके सामने पुस्तक है आप देख रहे होंगे पुस्तक में क्या लिखा हुआ है आपको मैं दिखाता हूँ देखिए यहाँ पर मैं दिया गया है ये मान शागरी का असलोख है कहा गया है केंद्रोचगा यद्दपिभू सुताध्या मारतंड सीतां सुयुताभवंती कुरवंती दिया गया है कुरवंती नोबिर पतितात पति मात्म पाके यच्छंतिते केवल सत्फलानी यनी की कहा गया है कि मान शागरी के अनुशार यदी पंच महापुरुस योग कारक भौमादि ग्रह सूर्य अथबाच चंद्रमा के साथ केंद्र में सयूक्त हो तो उक्त योगों के कथित फल बाधित हो जाते है जातक राजा ना होकर केवल धनिक होकर रह जाता है अब रूचक फल का रूचक नामक पंच महापुरुश योग का फल क्या है वो आप देख लिजिए परमान के साथ ये जातक पारिजात नाम का एक परमानी ग्रंत है पेज नमबर 329 में आपको दिया गया है असलोक नमबर 6 आप देख रहे हैं यहाँ पर में लिखा गया है मैं परमान के साथ बात कर रहा हूँ आप देखें दिया गया है जातह स्री रूच के बलान बित वफुह स्रीकृत स्रीलान वंतिही सास्त्री मंत्र जपाविचार कुसलो राजा थवातत शमह लावन्यारुन कांति कोमल तनुस्त्यागी जितारिर धनी सप्त्यब्द मिता युखा सह सुखी सेना तुरंगा धिपः ये प्रमान है इसका अर्थ है कि रूचक योग में उत्पन जातक का सरीर खूब बलिष्ट होता है दिया गया है सौस्ठब खूब सुंदर होता है और खूब बलबान भी होता है वह जातक धन, किर्ती और सील से युक्त होता है सास्टर वेता होता है मंत्र जव करने वाला होता है अभिचार में कुसल राजा अथवा राजा के समान धनवान होता है लावं और रैक्तांभ कांती से युक्त कोमल तनूधारी शुखी शेना और अश्वाद से युक्त 70 वर्स की आयू का भोग करता है अब यहाँ पर में अश्वाद का मतलब है कि हाथी घोरा नहीं यहाँ पर अश्वाद का मतलब है आज की समय की अनुसार कि उसको मोटर साइकील, फोर बिलर, टू बिलर और बड़ी-बड़ी BMW, बड़ी-बड़ी करोडों की कार बंगला मकान सब उसको प्राप्त होता है और उसकी जिंदगी होती है 70 वर्स की इसमें मित्रों एक चीज और दिया गया है कि एकादस नवम अथवा दुतिय भाव के स्वामी यदी चंद्रमा से यनी कि एक चार शात दस भावों में इस्थित हो और बिरस्पती ही एकादस शेस हो यनी कि बिरस्पती एकादस घर का एक ज्यारा में घर का मालिक हो तो जातक अपने बाहुबल से चक्रवर्ती राजा वनता है ये योग जो है इसका मूल जानकारी आपको अब प्राप्त हुआ जो की ओरिजिनल जानकारी थी तो अब आप समझ चुके जो मैं क्या कहना चाह रहा था और योटूब पर में जो लोग बताते हैं कि ये रूचक योग है तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा रूचक योग को समझने की आवज सकता है ये पंच महापुरुस योग जरूर है लेकिन इसको समझने की आवज सकता इसलिए है क्योंकि ये सब कंडिसन वो फॉलो करता है या नहीं अगर कंडिसन फॉलो करता है तो निश्ची त्रोप से वो सफल होगा अगर condition follow नहीं करेगा मित्रों तो रूचक नाम के पंच महापुरुस का अत्वा कोई भी पंच महापुरुस योग का आपको पुर्ण फल अपने जीवनकाल में नहीं प्राप्त होगा आप एक स्वामानी धनी बन करके रह जाएंगे चलिए उमीद करता हूँ कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा और समझ में आ गया होगा अगर समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं हमसे फोन करके भी पूछ सकते हैं लेकिन उसका फीस लग जाएगा आपको अगर अपनी जन्म कुंडली ओर जानना चाहते हैं कि आपके कुंडली म कोई राजियोग है या नहीं तो आप मेरे वाटसेप नमबर 7062757996 पर में वाटसेप कर सकते हैं नमबर एक बार फिर से नोट कीजिए 7062757996 अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को स से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थेंक्यू थेंक्यू सो मज़ जहिन बंदेवाद रहें